Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, South Indian Bank की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुके हैं। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं। साथ में कंपनी की ओर से थर्टी पैसे पर इक्विटी शेयर की फाइनल डिविडेंड यहाँ पे जो है रिकमेंड किया गया, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स में, लैक्स में नंबर्स दिए गए। इनकम की अगर बात करें 2317 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 1863 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1839 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 1756 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 1660 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1551 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंसेस भी यहाँ पे इंक्रीज किया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर, जिसके बाद यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया 561 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 203 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 287.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। गाइस एक बैंक सेक्टर है जिसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका प्रोविजंस, जो कि यहाँ पे अगर देखिए तो 38.9 करोड़ का प्रोविजंस पे करना पड़ा, जबकि पिछले क्वार्टर में 41.4 करोड़ का प्रोविजंस पे करना पड़ा था और मार्च 22 क्वार्टर में 77 करोड़ का प्रोविजंस पे करना पड़ा था, जो कि इस बार प्रोविजंस बहुत ही कम पे करना पड़ा, जिसके बाद यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट तेजी आई 522 करोड़ का, जो कि quarter on quarter year on year बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट, तो यहाँ पे कंपनी की जो नेट प्रॉफिट निकल के आया 333 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 103 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 272 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। EPS one point five nine rupees का, quarter on quarter year on year दोनों में बहुत ही शानदार यहाँ पे इंक्रीज किया है। अगर हम बात करें इसका सेगमेंट वाइज रेवेन्यू, तो यहाँ पे ट्रेजरी, कॉर्पोरेट या wholesale banking, retail banking, other banking operation, इन सभी से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। तो यहाँ पे गाइस कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स कंपनी का बहुत ही शानदार आया। अगर हम लोग स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, नंबर लैक्स में दिए गए। इनकम की बात करें 2318 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 1864 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1839 करोड़ का इनकम था। Income quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 1756 करोड़ का है, पिछले क्वार्टर में 1660 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 1551 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। यहाँ पे एक्सपेंसेस भी इंक्रीज हुआ है quarter on quarter year on year, साथ में इनकम के साथ साथ एक्सपेंसेस इंक्रीज किया, जिसके बाद नेट प्रॉफिट निकल के आया 333.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 102 करोड़ था और मार्च 22 क्वार्टर में 272 करोड़ का नेट प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। ईपीएस है यहाँ पे ईपीएस जो निकल के आया है 1.6 रुपीज़ का है, quarter on quarter year on year दोनों में तेजी देखने को मिल रहा है। गाइस इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है बैंक सेक्टर में इसका एनपीए, तो ग्रॉस एनपीए परसेंटेज हम लोग देखें तो कंपनी का पिछले साल जो 5.9% का जो है एनपीए था ग्रॉस एनपीए, लेकिन इस बार देखा जाए तो 5.14% का, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे जो है डाउन देखने को मिला। और एनपीए जितना ज़्यादा डाउन होगा उतना ही बेटर माना जाता है कंपनी का परफॉर्मेंस। ऑपरेटिंग मार्जिन 24.22% का बहुत ही शानदार ग्रोथ है। प्रॉफिट मार्जिन 14.4% का ये भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। बस ईयर ऑन ईयर में थोड़ा सा यहाँ पे गिरावट नजर आई है। तो ओवरऑल कंपनी यहाँ पे बहुत ही शानदार रिजल्ट पेश किया। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.